तो मित्रों, सूत जी ने कहा है, आप सुनिएगा बड़े प्रेम भाव से। मुनि श्रेष्ठ शौनक जी, तुम धन्य हो, क्योंकि तुम्हारे हृदय में पुराण कथा सुनने का विशेष प्रेम एवं लालसा है। इसलिए मैं शुद्ध बुद्धि से विचार कर तुमसे परम उत्तम शास्त्र का वर्णन करता हूँ। वत्स, वह संपूर्ण शास्त्रों के सिद्धांतों से संपन्न भक्ति आदि को बढ़ाने वाला तथा भगवान शिव को संतुष्ट करने वाला है। कानों के लिए रसयान अमृत स्वयं रूप तथा दिव्य है, तुम उसे श्रवण करो। मुनि, मुनि वह परम उत्तम शास्त्र है शिव पुराण, जिसका पूर्व काल में भगवान शिव ने भी शिव ने ही प्रवचन किया है, किया था। ये काल रूपी सर्व सर्व से प्राप्त होने वाले महान त्रास का विनाश करने वाला उत्तम साधन है। गुरुदेव व्यास ने सनत कुमार मुनि का उपदेश पाकर बड़े ही आदर से संक्षेप में ही इस पुराण का प्रतिपादन किया है। इस पुराणों के प्रणा का उद्देश्य है कलयुग में उत्तम होने वाले मनुष्य के परम हित का साधन। जी हाँ, आप सुनिएगा क्या कह रहे हैं आगे, हम पढ़ते चल रहे हैं। ये शिव पुराण परम उत्तम शास्त्र है। शिव पुराण सबसे उत्तम शास्त्र बताया गया। शिव पुराण भी, श्रीमद् भागवत कथा भी हो गई, अनेक प्रकार के ग्रंथ हैं जो सर्वोत्तम बताए गए हैं अपने हिंदुओं में। इसे इस भूतल पुर भूतल पर भगवान शिव का वांग्मय स्वयं रूप समझना चाहिए। जी हाँ, बाइमंग ये जो पुस्तक नहीं, ये शंकर भगवान का एक रूप मानना चाहिए, ऐसा वेद कह रहे हैं। और सब प्रकार से इसका सेवन करना चाहिए। इसका पाठ और श्रवण सर्व साधन रूप है। इससे शिव भक्ति पाकर श्रेष्ठतम स्थिति में पहुँचे हुए मनुष्य शीघ्र ही शिव पद को प्राप्त कर लेते हैं। जो इसको कथा सुनते हैं, श्रवण करते हैं और पढ़ते हैं और कानों के द्वारा श्रवण करते हैं, तो वो शिव गति को प्राप्त होते हैं। ऐसा इस पुस्तक में लिखा गया शिव पुराण में, ठीक है। और लिखा गया इसलिए सर्वो इसलिए संपूर्ण यत्न करने मनुष्य ने इस पुराणों को पढ़ने की इच्छा की है। इस पुराणों को, किताबों को पढ़ने की इच्छा की है इंसानों ने, अथवा इसके अध्ययन को अभिष्ट साधन मानना है। इसी तरह इसका प्रेम पूर्वक श्रवण भी कर, करना चाहिए। संपूर्ण मन मन वांछित फलों को देने वाला है। ये सभी मनवांछित फल जितने भी हमारे मन में होते हैं वो सभी पूरे होते हैं इस शिव पुराण से। ये इसमें लिखा है। तो आप देख सकते हैं अद्भुत सा ये ग्रंथ है और इसमें फिर लिखा है, आपको मैं पढ़ के बता रहा हूँ आगे। भगवान शिव के इस पुराणों को सुनने से मनुष्य सब पापों से मुक्त हो जाता है तथा इस जीवन में बड़े बड़े उत्कृष्ट भोगों का उपभोग कर, कर करके अंत में शिवलोक को प्राप्त कर लेता है। जो भी यहाँ से धरती से जब अंतिम समय आता है तो परम गति को प्राप्त कर लेता है और शिवलोक में उसका वास होता है, ऐसा ग्रंथ में लिखा हुआ है। शिवलोक को प्राप्त हो जाता है। ये शिव पुराण नामक ग्रंथ चौबीस हजार श्लोकों से युक्त है। मतलब ये चौबीस हजार श्लोक हैं इसमें, शिव पुराण में, ठीक है। इसलिए इसकी सात संहिताएं हैं और मनुष्य को चाहिए कि वह भक्ति, ज्ञान और वैराग्य से संपन्न हो, बड़े आदर से इसका श्रवण करे। सात संहिताओं से युक्त ये दिव्य शिव महापुराण परम ब्रह्म परमात्मा के समान विराजमान है और सबसे उत्कृष्ट गति प्रदान करने वाला है ये शिव पुराण। आपको ये वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक कर देना, चैनल पर नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब कर लेना। ऐसी वीडियो हम अपने चैनल के माध्यम से लाते रहते हैं। फिर मिलते हैं। जय महाकाल की, जय श्री कृष्णा, जय बालाजी महाराज की।